और रहमान साहब, आपका भी स्वागत है। सवाल मेरा बड़ा सीधा है, ये कैसे हो गया? जब 12 मार्च को विदेश से आने वालों के वीजा 15 अप्रैल तक कैंसिल किए गए थे, tablighi jamaat के जलसे के लोगों को का मजमा जारी क्यों रहा? ये सवाल बड़ा बेसिक है।
इसमें सीधी सी बात यह है कि जब हमारी सरकार ने लेट एक्शन लिया, जब पूरी दुनिया में दिसंबर में पता चल चुका था, जनवरी में पता चल चुका था, उसके बावजूद भी हमारी सरकार ने वीज़ा दी लोगों को, एयरपोर्ट से एंट्री हुई, बिना चेकिंग हुए उन लोगों को आया गया। लेकिन जमात जो क्योंकि एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसने खुद से अपने आप से, जबकि सरकारी कोई निर्देश नहीं था, पहले से ही जमातों को मना कर दिया था पूरे के नहीं निकलें, नहीं आए, और एक रेस्ट्रिक्शन उन पर लगा दी थी। जमात का जो निकलना हो कि ये कार्यक्रम नहीं था को जो एक दिन का है, ये continuous twenty four into seven process है जो चलता रहता है, पिछले सौ सालों से चल रहा है इस तरीके का। तो जो लोग पहले से आ चुके थे यहाँ पर, जो उन लोगों का ये इकट्ठा थे, जो वहाँ पे ये लोग थे, जो लोग पहले से इंडिया में मूवमेंट कर रहे थे, कोई नया जो है उनको जमात बुला नहीं रही थी कि ना नहीं लोगों को इनवाइट कर रही थी कि वो लोग आइए, क्योंकि जमात जो है वो इस चीज़ को समझ रही थी कि इसकी सिंसेरिटी क्या है, इससे क्या चीज़ें हो सकती हैं, इसीलिए ही वहाँ पर आज इतनी कम तादाद में लोग थे।
जी माजीउर रहमान,
वरना रेगुलर, एक मिनट, एक एक सेकंड में और बात कहूँगा, वरना अगर वहाँ पर रेगुलर वे में आप देखें तो आठ से आठ से दस हज़ार लोग वहाँ रेगुलर होते हैं, लेकिन इतने लोग नहीं थे।
मैंने आपको पूरा एक मिनट दिया आपकी बात को रखने के लिए।
इसका मतलब जमात ने एक्शन लिया था कि लोग ना आए।
आपने बोला कि सौ सालों से ये कार्यक्रम चल रहा है, बिल्कुल सृष्टि भी बहुत वर्षों से चल रही है, लेकिन सृष्टि पे मानव जाति पर इतना बड़ा आघात आज तक शायद कभी नहीं लगा। आपने बोला कि सरकार ने लेट फैसला लिया, दिसंबर में दुनिया में फैल चुका था। जब आपको पता था, आपकी तो इंटरनेशनल संस्था है कि दुनिया भर में ये फैल चुका है, आप खुद कह रहे हैं कि भारत की सरकार ने लेट फैसला लिया, तो फिर आपको तो ज्यादा अकल होनी चाहिए थी कि आपको खुद ही नहीं बुलाना चाहिए था। फिर आप कहा विदेश से, जब आपको पता था विदेशों में ये ज्यादा फैला हुआ।
अब आप तो ये सरकार की, सरकार का काम करने के लिए, अब आप सरकार का काम करने को हमें बोल रहे हैं, अब हम सरकार तो नहीं है ना।
सवाल सुनिए ना, सवाल सुनिए आप सर, सवाल सुनिए ना मेरा आप। नहीं नहीं, देखिए देखिए, आप, आपकी मैंने पूरी बात को सुना, पूरी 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 अदब के साथ मैंने आपकी पूरी बात को सुना।
जी मैं सुन लिया मैंने। जी
अब आप मेरा भी सवाल सुनिए।
चलिए,
जब आपको, जब आपको पता था कि पूरे दुनिया में ये फैला हुआ है, अमेरिका का बुरा हाल है, स्पेन का बुरा हाल है, इटली का बुरा हाल है, ईरान का बुरा हाल है, मिडिल ईस्ट के देशों का बुरा हाल है, तो फिर काहे इतने लोगों को यहां पे इनवाइट कर रहे थे, किस लिए?
वो समझ रहे हैं लैपटॉप है।
आपको, आप, आप, आप करना क्या चाह रहे थे?
हमने इनवाइट
जब आप कह रहे हैं दुनिया में दिसंबर को पता था, तो आप, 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 आप मार्च के अंदर ये कार्यक्रम क्यों कर रहे थे?
लोग खुद आते हैं, सिर्फ यही नहीं, सिर्फ लोग लोग सिर्फ लोग सिर्फ यही नहीं आते हैं, लोग लोग सिर्फ यही नहीं आते हैं, लोग लोग सिर्फ यही नहीं आते।
आपको तो जनवरी में रोक देना चाहिए था, आपको तो जनवरी में रोक देना चाहिए था ये।
सरकार का काम आप हमें करने को कह रहे हैं। अब आप अब आप सरकार का जो है एक जमात आपको मिल गया कि आप उसको बलि का बकरा बनाएं।
अभी आपका काम भी बताता हूं मैं क्या था।
अब सरकार ने जो काम नहीं किया, जो आप सरकार का जो काम है वो आप हमें करने को बोल रहे हैं कि हम रोकते लोगों को। लोग वीज़ा लेकर के आ रहे थे, लोग एंट्री कर रहे थे, तो सरकार कहाँ सो रही थी हमारी?
अच्छा, आप मुझे बताइए, आप कहां सो रहे थे जब 12 मार्च को दिल्ली की सरकार ने फैसला निकाला, 16 मार्च को दिल्ली में 50 से ज्यादा लोगों को इकट्ठा करने के लिए मना करा गया, आप क्या कर रहे थे तब? 16 मार्च को फैसला आया नहीं आया दिल्ली सरकार का?
जब लोग निकले हुए हैं, बिल्कुल हम लोग नहीं लिए गए, लोग नहीं आए, लोग नहीं आए, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, हुए जो भी हुआ।
बारह बारह मार्च को विदेश से आने वालों के वीजा कैंसिल हुए नहीं हुए? आपका कार्यक्रम कब हुआ?
हम ये कर रहे थे कि जो लोग पहले से आ चुके हैं, जो लोग चार, जो लोग हमारा कार्यक्रम नहीं, तो मैंने आपको बताया चौबीस घंटे चलता है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, वहाँ पे सात आठ, सात से आठ हजार लोग वहाँ रहते हैं, वहाँ रोज, वहाँ रोज होते हैं, वहाँ सर रोज होते हैं, रोज होते हैं वहाँ पर।
आपका कार्यक्रम कब हुआ? माजीउर रहमान, आपका कार्यक्रम कब हुआ? माजीउर रहमान, आपका कार्यक्रम कब हुआ? तारीख बताइए। माजीउर रहमान, आपका कार्यक्रम कब हुआ? तारीख बताइए।